हेलो दोस्त आज स्टार्ट करते हैं सेसीजल के 30 कोश्च जो मैं लेकर आया हूँ वो वन लाइनर कोश्च नो बहुत ही इंपॉर्टन्ट है और ऐसे कोश्च पूछे भी जाते हैं और पूछे भी गये हैं तो दोस्त आज का टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आपको बता दो अगर आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल सब्सक्राइब कर ले वरना आप ऐसे वीडियो के अपडेट से आप बंचित रह जाएंगे और आपसे कुछ इंपॉर्टन चूट सकत तो शुरू करते हैं पहले कोशन से मॉल्टन रॉक बिलो दा सर्फेस ऑफ अर्थ इसकाल्ड तो जो वल्कैनों से जो मॉल्टन राक निकलती है जो भी मॉल्टन माटेरियल निकलता है उसे हम कहते हैं मैगमा सरिक्षा एंड रेथम बोर आर रिजर्वर टाइगर तो इसे र बाल लार्जेस्ट आइजलेंड दुनिया का सबसे बडा आयलैंड का है तो वह है ग्रीनलैंड रियो समीते एससियेटेड विध सेसियेटेड विध कंजर्वेश्न इसे एससियेट किया गया है इससे एकंजर्वेशन आ ऑप्या लॉजकल डाइबस्टी पर यह भी हैं ज़ जो दोनों को सेपरेट करता है वो है 10 degree channel और at hill station boiling point of water तो जो hill station होते हैं boiling water जो होता है वो less than हो जाता है sea level से. Japan is the land of rising sun तो Japan को rising sun इसलिए बोले जाता है क्यों कि जो जापान है वो सबसे east में पढ़ता है वह सबसे पहले पढ़ता इस्ट में तो यहां पर सबसे पहले sunrise होती है इंडिया largest irrigation canal in इंडिया तो इंडिया की जो irrigation canal है largest canal irrigation की तो है इंद्रा गाधी canal और एक group of interconnected island इंडोन एस आर्की फिलागो तो इसे आर्की फिलागो बोलते हैं तो इंडिया में सबसे यादा पावर दोस्त इलेविंद कोश्चन है harvesting season of kharip crops in इंडिया तो जो खरीब की फसल होती है उसे कटाई करते हैं September October में इसमें में लिए आती है राइस और रा रिजन इन इंडिया इस नाव रिगार्डेड ऐस एन एकोलाजिकल होट स्पॉट तो यह जो होट स्पॉट एकोलाजिकल होट स्पॉट है यह कहा जाता है western गाट्स को दब्यूफोट स्केल यूज्ट तो मेजर तो यह ब्यूफोट एक स्केल होता है जिससे हम विंड वेलाउस्टी को मेजर करते हैं तो सबसे कम ग्लोबल वार्मिंग जो होता है एनर्जी सोर्स जो है वो है यह थर्मल एनर्जी तो ताइट्स होते हैं जो ताइट्स आते हैं सी में वो मेली होता है ग्रेविटेशनल इफेक्ट आप दे मून अन अर्थ लेक्स्ट कोच्ण है फिल्ट अब अब आते हैं नए कोड़ियों पर आप आप यह जाता है एंध्राइड में जो कि मैक्सिम्म होता है इंचारों में कि अब आते हैं नए कोड़ो काइटान चैंज तो यह जो प्रोटो कॉल है यह इसीट है पुरा का पूरा तो जोない नोजन पार्ट और इंडिय वह at कौकन कोस्ट बीजिए सिश्चे पॉर्ट इंडियकह वह the the Great barrier reef is the World largest coral reef located in the Great barrier reef यह दुनिया का largest coral reef और यह रोकेटेट है और आस्ट्रेलिया में City of Iraq is located on Tigris River, Tigris River पे बसा हुग से है कहुं सा है? भग्दाद, the largest collection of stars, dust and gas held together by gravitational attraction between components in muutzes तो इन स्टार्ज के डॉस्ट के गैस को और ग्रेविटेशनल अट्रेक्शन को कंपोनेंट को हम टोटल को पूरा मिक्स कॉम्बो को बोलते हैं गैलेक्सी तो सबसे ज़्यादा जो सुखा पड़ा हुए है वो पड़ा है चिल में और इसनग वाम को आग्मिलिश है के लिए चाहिए उन आप से रोजेशन और уже जो सबसे ऊपर पाठें को जो सबसे अंधर का पा वशांता है और अर्थ का सेंटर मैं आपको बता दूँ कि इसी लेवल से मुल्दब 6000 किलोमेटर नीचे अगर हम जाएंगे तो हम अर्थ के सेंटर पर पहुंच जाएंगे तो इसे बोलते हैं बैरी स्पीर The Headquarter of National Film Archives of India NFAI इसका Headquarter कहां पर है इसका Headquarter है पूने Swage Canal Connected Red Sea and Mediterranean Sea मुलब Swage नहर किस-किस को connect करती है तो लाल सागर और भूमध्य सागर को ये connect करती है तो अपर्मोस लेयर ओफ एटमोस्फियर तो सबसे अपर्मोस लेयर जो है एटमोस्फियर की है वो है एक्सोस्पियर तो फ्रेंड्स थैंक्स पॉर वाचिंग इस वीडियो और ऐसे अपडेट्स के लिए आप चैनल को सबस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करिए और जिन्हों भी हो सकते वीडियो शेयर करें अपने दोस्तों में ओके थैंक्स फॉर वाचिंग